जय माता दी दोस्तों तो कैसे हैं आप सब? तो दोस्तों फिर से हाजिर हूँ मैं एक नई वीडियो के साथ। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं चंद्र ग्रहण का प्रारंभ होने जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, ये साल का आखिरी चंद्र ग्रहण माना जा रहा है दोस्तों। और दोस्तों भारतीय समय के अनुसार चंद्र ग्रहण जो है 16 जुलाई रात्रि एक बजकर इकतीस मिनट से प्रारंभ हो जाएगा। तो दोस्तों आइए जानते हैं ग्रहण काल के समय क्या सावधानियां रखनी चाहिए, किस प्रकार हमें ग्रहण के दुष्प्रभाव से बचना चाहिए। तो दोस्तों बात करेंगे इस विषय पर, पर उससे पहले अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ज़रूर दबा लें जिससे कि सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और हम कनेक्टेड रह सकें आने वाली वीडियोस के थ्रू। तो दोस्तों ग्रहण का जो समय है वो 16 जुलाई एक बजकर इकतीस मिनट से होगा दोस्तों। तो दोस्तों ग्रहण का जो समय है उसमें आपको क्या करना है आइए जानते हैं। ग्रहण काल के समय आपको ये कुशा यूज़ करनी है दोस्तों। कुशा बोला जाता है इसे। आप ये किसी मंदिर में आसानी से पा सकते हैं, पंडित जी से मांगेंगे तो आपको वो अवश्य देंगे। कुशा बोला जाता है इसे, डाब भी बोला जाता है, जो कि ग्रहण काल के समय यूज़ की जाती है। तो दोस्तों जो गर्भवती महिलाएं होती हैं वो इसे अपने बाल में टांग सकती हैं या अपने पल्लू से बांध के रखेंगी तो उन पर ग्रहण का कोई भी दुष्प्रभाव नहीं होगा, ऐसा माना जाता है दोस्तों। तो इसलिए कुशा का प्रयोग अवश्य करें। ग्रहण काल के समय आपको किसी भी मंदिर से मिल जाएगी। तो दोस्तों इसको यूज़ कैसे करना है, इसके इस प्रकार से टुकड़े बना लें और आपकी जो भी खाने की वस्तु है, पानी है पीने का, उसमें डाल दें इसको। ये कोई भी दुष्प्रभाव नहीं पड़ने देगी ग्रहण का आपके ऊपर। और दोस्तों एक प्रकार का घास होता है, इससे आपका खाना खराब नहीं होगा दोस्तों। इसको खाने की हर वस्तु में डालें, पीने के पानी में डाल दें और ख़ास तौर पे जो गर्भवती महिलाएं हैं वो इसे अपने पल्लू से बांध लें या अपने बाल में लगा लेंगी तो उन पर ग्रहण का दुष्प्रभाव नहीं पड़ेगा। दोस्तों ग्रहण काल जब खत्म हो जाए उस समय क्या करना है, आपको गंगा जल लेना है। घर में हर जगह गंगा जल का छिड़काव कर दें और दोस्तों गंगा जल से ही स्नान करें। अपने नहाने के पानी में थोड़ा सा गंगा जल डालें, उससे स्नान करेंगे तो ग्रहण का जो भी असर आपके ऊपर है वो सब समाप्त हो जाएगा। और जब भी पूजा करनी है ग्रहण काल के बाद, आपको मूर्तियों पर या अपने जो भी मंदिर में रखा है उस पर गंगा जल का छींटा दे के साफ करें मूर्तियाँ, उसके बाद ही पूजा पाठ प्रारंभ करें। तो दोस्तों चंद्र ग्रहण में ये सावधानियां अवश्य बरतें। कोई भी ग्रहण हो उस समय आप कुशा का यूज़ अवश्य कर लें। ये आपको हर प्रकार की जो दुष्परिणाम होते हैं ग्रहण के, उनसे बचाती है दोस्तों। बहुत ही सरल सा उपाय है, छोटा सा उपाय है, करके देखें। ग्रहण काल के समय अवश्य कुशा का यूज़ करें दोस्तों। तो दोस्तों ग्रहण का जो समय है उसके अनुसार शाम को चार बजकर तीस मिनट से दोस्तों सूतक लग जाएगा। इस सूतक से पहले खाना जो भी बना रखा है आप उसी में ये सब डाल के रखें तो वो आप यूज़ कर सकते हैं, अन्यथा उसे यूज़ न करें। ग्रहण काल के समय घर पे रहें और गर्भवती महिलाएं कुछ भी नोकीली चीज़ का यूज़ न करें। तो दोस्तों ये बहुत ही छोटी छोटी सी जानकारी है, छोटी सी वीडियो है और बहुत ही सरल सा उपाय है, इसे करके देखें, लाभ अवश्य मिलेगा। तो दोस्तों यदि छोटी सी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर लें, शेयर करें, कमेंट्स करें और दोस्तों चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं ऐसी किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय माता दी।